PUBG mobile समेत 118 विदेशी ऐप्स पर भारत सरकार ने लगाया बैन। भारत सरकार की ओर से एक बार फिर 118 विदेशी ऐप्स को ब्लॉक कर दिया गया है। इस बार भारत में बैन किए गए ऐप्स की लिस्ट में PUBG मोबाइल भी शामिल है। जून में सरकार ने टिकटॉक और हेलो समेत चीन के उनाहठ मोबाइल ऐप पर प्रतिबंध लगाया था। इसके बाद में जुलाई के आखिरी में सैंतालीस और चाइनीज़ ऐप्स बैन किए गए थे। अब तीसरी बार ऐसा किया गया है। जून के आखिरी सप्ताह से भारत सरकार की ओर से चाइनीज़ और विदेशी ऐप्स को बैन करने का सिलसिला जारी है और इस बार PUBG मोबाइल पर भी गाज गिरी है। पॉपुलर मल्टीप्लेयर गेम्स समेत सरकार ने कुल 118 ऐप्स को बैन कर दिया गया है। सरकार की ओर से कहा गया है कि ये ऐप्स भारत की सुरक्षा, एकता और अखंडता को नुकसान पहुंचा सकते थे। नए आदेश नए आदेश में 118 ऐप्स की लिस्ट शामिल है और सरकार की ओर से कहा गया है कि इन ऐप्स की ओर से कलेक्ट किए गए डाटा को लेकर कई तरह के सवाल उठ रहे थे और राष्ट्रीय सुरक्षा के मद्देनज़र इन्हें बैन करने का फैसला किया गया है। आदेश में कहा गया है कि Indian cyber crime coordination centre और होम मिनिस्ट्री की ओर से भी इन ऐप्स पर बैन लगाने की मांग की गई थी।